हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Bihar Polytechnic Lecturer Recruitment के बारे में, क्योंकि BPSC के द्वारा कल ही यानी 18 जून को 18 जून 2022 को अपना एग्जाम कैलेंडर अपलोड किया गया है और उसमें इस बात को भी मेंशन किया गया है कि Bihar Polytechnic Lecturer के लिए जो डिफरेंट ब्रांचेज में पोस्ट निकाली गई हैं उनके एग्जाम कब तक हो सकते हैं। तो दोस्तों, बिना टाइम को वेस्ट किए हुए चलिए डायरेक्टली हम देखते हैं कि एग्जाम कब, संभावित तिथियां क्या हैं या फिर किस महीने में एग्जाम शेड्यूल हो सकता है। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों, मैं आप सभी लोगों को रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको मेरे वीडियोज पसंद आ रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि समय-समय पर मेरे द्वारा जो भी अपडेट दिया जाए वो आप तक ईजिली पहुंच सके। तो आइए दो, तो आइए दोस्तों, सबसे पहले हम देखते हैं कि कैलेंडर कहाँ से हम डाउनलोड कर सकते हैं ताकि हम इजीली देख पाएँ कि क्या डेट्स निर्धारित की गई हैं इन पोस्ट के एग्जामिनेशंस के लिए। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, अभी हम लोग BPSC की मेन साइट पे आ चुके हैं। BPSC की मेन साइट पे आने के बाद नीचे की तरफ अगर स्क्रॉल करेंगे तो एकदम लेफ्ट साइड कॉर्नर में एग्जाम कैलेंडर करके आपको दिखेगा। यहाँ देखिए, मैं हाईलाइट भी कर रहा हूँ, ये एग्जाम कैलेंडर करके दिखेगा। यहाँ पे क्लिक करने से एग्जाम कैलेंडर डाउनलोड हो जाएगा। तो चलिए अभी एग्जाम कैलेंडर को ओपन करके देखते हैं कि कब कब और क्या-क्या डेट्स हैं इन डिफरेंट पोस्ट के एग्जामिनेशंस के लिए। अभी हमारे स्क्रीन पे आ चुका है एग्जाम कैलेंडर जो है, उसमें आप देख सकते हैं कि बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा वर्ष 2022 में आयोजित की जाने वाली संभावित परीक्षाओं की विवरणी। इसमें कई सारे एग्जामिनेशन का विवरण दिया है, हम सब पे नोटिस ध्यान नहीं देंगे। हम देखेंगे जो हम पॉलिटेक्निक लेक्चरर पोस्ट है उसके लिए एग्जामिनेशन कब से शेड्यूल है। तो नाइन्थ सीरियल नंबर पे आप देख सकते हैं दोस्तों, नाइन्थ सीरियल नंबर पे लिखा हुआ है कि राजकीय पॉलिटेक्निक, राजकीय महिला पॉलिटेक्निक संस्थानों में व्याख्याता, विद्युत, भौतिकी, रसायन सभी ब्रांचेज के नाम लिखे हैं। उसमें लिखित प्रतियोगिता परीक्षा की बात की गई है कि लिखित प्रतियोगिता परीक्षा कब कब होगी। तो उसका एक्सपेक्टेड जो टाइम बताया है वो अनुमान लगाया है कि अगस्त से लेके नवंबर तक में। तो अगस्त, सितंबर, अगस्त हो गया, सितंबर हो गया, अक्टूबर, नवंबर, चार महीना दिया है। और मुझे लगता है कि अगस्त शुरुआत में तो शुरुआत करना इनके लिए पॉसिबल नहीं है, अगस्त लास्ट से ही शुरुआत होगा, क्योंकि BPSC Exam को कंडक्ट जब कराती है तो उसके पहले जहाँ तक मुझे आइडिया है, हम लोगों के एग्जाम हुए असिस्टेंट प्रोफेसर के, तो उसके कम से कम एक से डेढ़ महीना पहले वो बता देती है कि एक्सपेक्टेड डेट ये है और इसी पर्टिकुलर डेट पे आपका एग्जाम होगा। तो एक से डेढ़ महीना और उससे पहले उसको एलिजिबल और इनएलिजिबल कैंडिडेट्स का लिस्ट भी निकालना है। तो अभी तक तो किसी भी ब्रांच में एलिजिबल और इनएलिजिबल कैंडिडेट्स के लिस्ट नहीं आए हैं। केवल अभी ये निकला है कि किसके डॉक्यूमेंट्स रिसीव हो गए हैं बाई पोस्ट, किसके डॉक्यूमेंट्स रिसीव नहीं हुए। तो इसलिए बहुत जल्दी होगा, तो अगस्त के सेकेंड हाफ से ही शुरू होगा और नवंबर तक डिफरेंट डिफरेंट जो पोस्ट है उनके एग्जाम नवंबर तक होंगे। तो दोस्तों अभी पिछली वीडियो में ही हम बात कर रहे थे कि एग्जाम तो होगा ही और हमें अपनी तैयारी शुरू करनी है। पिछली वीडियो में मैंने ये भी बात कही थी कि किस प्रकार से BPSC में जो लोग, जो कैंडिडेट्स अप्लाई किए हैं पॉलिटेक्निक लेक्चरर की पोस्ट पे, वो आप देखेंगे कि उनके सिलेक्शन का जो चांस है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गया है। तो पिछली वीडियो में मैंने उसकी भी एनालिसिस थोड़ी सी की हुई है, तो अगर आप चाहें देखना तो मैं उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और साथ ही साथ में इन स्क्रीन पे भी यहाँ पे आपको दिखेगा, उस वीडियो को भी आप जरूर देखें। और ये बात याद रखें कि जो एग्ज़ाम है वो 2022 एंड तक, 2022 एंड तक ही आप लोग के हो जाएंगे। तो अपनी तैयारी को जोर शोर पे स्टार्ट कर दीजिए और पूरी तरीके से तैयार हो जाइए, क्योंकि ये बहुत ही गोल्डन चांस है आप सभी लोगों के लिए कि इतनी सारी रिक्रूटमेंट एक साथ आई, उनमें से दूसरे recruitment already final final process से गुजर रहे हैं। कई लोगों के फाइनल रिजल्ट आ चुके हैं, कई के फाइनल रिजल्ट आने जस्ट बाकी है, कई लोगों में ज्वाइनिंग भी शुरू हो सकती है जब तक एग्जाम शुरू होगा। तो चांसेस बहुत ज़्यादा है कि आपको यहाँ इस रिक्रूटमेंट में सफलता मिले, अगर अभी तक किसी में नहीं मिला है तो। तो इसलिए दोस्तों तैयारी शुरू कर दीजिए। अगस्त से नवंबर तक में ज़्यादा टाइम नहीं है, मुश्किल से दो या चार महीने, क्योंकि किसी ब्रांच के लिए अगस्त में भी हो सकता है, उसका भी डिटेल में जो डेट है वो BPSC जल्द ही अनाउंस कर देगी। लेकिन उस, उसमें कम से कम अभी दो महीने शुरुआत होने में भी मुझे लगता है दो महीने लगेंगे, क्योंकि अभी तो एलिजिबल और इनएलिजिबल कैंडिडेट का लिस्ट निकालना पड़ेगा एक ब्रांच में, उसके बाद लगभग एक महीना बाद ही उसके एग्जाम को कंडक्ट किया जाएगा BPSC के द्वारा। तो यही इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता था आज के इस वीडियो में। तो अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ में BPSC से रिलेटेड ही एक दूसरा वीडियो मैंने बनाया है जिसमें ये बताया है कि कैसे पॉलिटेक्निक लेक्चरर की पोस्ट पे अप्लाई करने वाले कैंडिडेट के लिए जो सिलेक्शन का चांस है वो दो से तीन गुना या पाँच गुना तक बढ़ चुका है। तो एक बार उस वीडियो को भी आप ज़रूर देखें। और इतना ही कहना चाहूँगा। तो अभी के लिए मैं इस वीडियो को रोकता हूँ। Thank you very much for watching this video.